अस्सलाम वालेकुम grade 4, how are you all? My name is Rida Khalid and I welcome you back to my lessons. Students, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब घर पे रह के खूब एंजॉय कर रहे हैं और साथ साथ इंग्लिश के तमाम वीडियो लेक्चर्स को देख के सब बातें सीख रहे हैं। तो बच्चों, आज हम बात करने वाले हैं grammar के कुछ टॉपिक के बारे में, यानी कि आज हम करेंगे step by step English grammar के अंदर से एक लेसन। तो जल्दी से अपनी S B S E G books निकाल लीजिए ताकि हम आज के लेसन को स्टार्ट कर सकें। हाँ जी, Grade 4, सबने अपनी बुक्स निकाल ली? वेल डन। स्टूडेंट्स, आज हमने जो बात करनी है वो है एक पुराने टॉपिक के बारे में जो कि है नाउन्स। हम सब जानते हैं कि हम जब इतने से थे तब से नाउन्स के बारे में पढ़ रहे हैं, यानी कि आज हमने अपनी वही चाइल्डहुड मेमोरी, यानी जो एक Learning हमने बचपन में की थी जिसका नाम था नाउन्स, आज हम उसी को फर्दर स्टडी करेंगे। आज हम देखेंगे कि क्या noun भी फीमेल और मेल हो सकता है। ओके, आज हम इस बात का आंसर ढूंढने वाले हैं। अगर फीमेल भी नहीं है और मेल भी नहीं है तो क्या हो सकता है? जो चीजें होती हैं जो ना तो मेल होती हैं यानी बॉय भी नहीं होती और फीमेल यानी गर्ल भी नहीं होती, तो उस चीज को क्या कहते हैं? तो आज इन सब बातों के जवाब हमें मिलने वाले हैं। ठीक है, क्या आप सब तैयार हैं आज के लेसन के लिए? शाबाश। तो अब हमने क्या करना है, सबसे पहले आप अपनी step by step English grammar book का लेसन नंबर 12 निकालें जिसका नाम है नाउन्स। इनमें हम स्टडी करने वाले हैं, जो वर्ड मैं यहाँ लिखने वाली हूँ इसको कहते हैं जेंडर्स। gender का मतलब होता है जिन्स, यानी कि कोई चीज मेल है या फीमेल है, या अगर मेल और फीमेल दोनों नहीं है तो क्या है। ठीक है, जैसे कुछ चीजें मैंने आपको बताया फीमेल और मेल दोनों नहीं हो सकती। अब इस काम को स्टार्ट करने के लिए बच्चों सबसे पहले आपकी बुक पे जो पिक्चर बनी हुई है इन पिक्चर्स को देख लो जल्दी से। आपकी बुक पे 8 पिक्चर्स बनी हुई हैं, नजर आ रही हैं 8 पिक्चर्स? शाबाश। अब आप देखो कि हर पिक्चर के नीचे जो उसका नाम लिखा हुआ है ना, जो noun लिखा हुआ है, वो डिफरेंट कलर्स में है कि नहीं? कोई रेड है, कोई ब्लू है, कोई ग्रीन है, कोई ब्लैक है। तो इन सब कलर्स में लिखने का क्या मतलब है? इस बात की समझ आपको तब आएगी जब आप इसके नीचे की ली, इससे इस बात की समझ आपको तब आएगी जब आप इसके नीचे दी गई, इस बात की समझ आपको तब आएगी जब आप इसके नीचे दी गई एक्सप्लेनेशन को पढ़ेंगे। यानी कि नीचे क्या लिखा हुआ है, मैंने उन वर्ड्स को, उन कलर्स को यहाँ 4 बॉक्सेस में लिखा है। ठीक है, बारी बारी हम इनको स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि रेड कलर में जो वर्ड्स लिखे हुए हैं इनका क्या मतलब है, फिर ब्लू वाले देखेंगे, फिर ग्रीन और फिर वेरी गुड, ब्लैक वाले। अच्छा, सबसे पहले जो बात लिखी है वो है the nouns in red are names of females. तो एक बात हमें पता चल गई कि रेड में जो लिखी हुई हैं नाउन्स वो क्या हैं? वो फीमेल्स के नाम हैं, यानी किनके? गर्ल्स के नाम है। Very good. They are said to be of the feminine gender. अब ये बात आज की हमारी सीखने वाली है, क्योंकि हमने क्या देखा है, हम जेंडर्स पढ़ रहे हैं, हम आज पढ़ने वाले हैं फेमिनिन gender के बारे में। इसका मतलब ये है कि हमें पता चल गया जो बातें रेड में एक तो लिखी हैं और जो गर्ल्स से रिलेटेड होती हैं, ठीक है, उनको क्या कहते हैं? फेमिनिन gender. ये वर्ड आपने याद रखना है। मैं इस वर्ड के ऊपर एक स्टार बना देती हूँ। ओके, इसकी एग्जांपल्स देखें। गर्ल वो लड़की, मेयर यानी घोड़ी। एक तो घोड़ा होता है ना, हॉर्स, दैट्स द मेल। अगर हम घोड़ी की बात करें तो उसको कहते हैं मेयर। उसके लिए एक जो वर्ड यूज होता है, noun है, वो है मेयर। तो इसको हम यहाँ उर्दू में लिख लें ताकि मेरे बच्चों को मजीद इस बात के बारे में समझ आ जाए। घोड़ी और लड़की, ठीक हो गया। अच्छा, एक तो बात हमें समझ आ गई, रेड वाले क्या है फीमेल्स के लिए, फीमेल्स क्या है फेमिनिन gender, और एग्जांपल्स भी हमने देख ली। चलो अगली बात करते हैं। Blue, the nouns in blue are names of males. चलो जी, एक और बात पता चल गई कि ब्लू वाले क्या थे, सब मेल्स थे। They are said to be of the masculine gender. इस वर्ड को मेरे साथ पढ़ें, मैस्कुलिन, ठीक है, मैस्कुलिन gender. हमने इसके लिए भी क्या कर दिया, एक स्टार बना दिया। अब इसकी एग्जांपल देखो, बॉय यानी शाबाश लड़का, हॉर्स यानी यस घोड़ा। ओके, तो हमें समझ आ गई मेल की और फीमेल की। अब इंपॉर्टेंट बात देखनी है, इधर आ जाओ ग्रीन वाले पे। The nouns in green are denoting people but can be used for either male or female or both. दो बातें, जो ग्रीन वाले सारे वर्ड्स हैं ना, वो क्या कहला रहे हैं? They are denoting people. किन की तरफ इशारा कर रहे हैं? लोगों की तरफ। वो वर्ड्स किसके लिए यूज होते हैं? पीपल यानी ह्यूमन बीइंग्स। बट लेकिन can be use for either male, वो या तो मेल्स के लिए यूज हो सकते हैं या आप फीमेल्स के लिए भी उनको यूज कर सकते हैं। यस, और बोथ यानी दोनों के लिए भी। अब ऐसे भी तो कुछ वर्ड्स होते हैं ना, they are said to be of the common gender. उनको क्या कहा जाता है? कॉमन gender. ये हमारा है स्टार का वर्ड, इसको हमने पढ़ना है कॉमन gender, यानी कि बेबी यानी बच्चा, बच्चा क्या हो सकता है? बेबी गर्ल भी हो सकती है, बेबी बॉय भी हो सकता है ना। शाबाश। स्टूडेंट्स, अब स्टूडेंट्स का भी हमें पता है जो तालिबात होती हैं या तलबा होते हैं वो दोनों किस तरह बात की जाती है, एक मेल के लिए एक फीमेल के लिए। अगर मैं कहूं कि मेरी Class के स्टूडेंट्स और स्टूडेंट्स ऑफ my Class, मतलब मेरे पास बॉयज भी हैं, मेरी Class में गर्ल्स भी हैं, लेकिन जब मैं कह रही हूँ स्टूडेंट्स ऑफ my Class तो इसका मतलब सिर्फ गर्ल्स है क्या? इसका मतलब सिर्फ बॉयज है? हाँ जी, इसका मतलब है गर्ल्स और बॉयज दोनों। ठीक है, तो एक ऐसा noun जो दोनों के लिए यूज होता है उसको क्या कहते हैं? कॉमन gender. ठीक हो गया, हमें पता चल गया ग्रीन वाला क्या है, कॉमन gender वर्ड्स हैं। ओके, अच्छा लास्ट वन को देखते हैं, ब्लैक। अब काले रंग में जो वर्ड्स लिखे हैं वो कौन से हैं? The nouns in black are neither male nor female. ये जो एन है ना, ये क्या बता रहा है? नाइदर मेल नॉर फीमेल, मतलब ना तो वो मेल के लिए यूज होते हैं और ना फीमेल के लिए। अच्छा, फिर क्या है? They are said to be of the neutral gender. ये है हमारा स्टार वर्ड। न्यूट्रल मतलब इधर भी नहीं इधर भी नहीं, इन द मिडल, न्यूट्रल। ठीक है ना, आप ए साइड पे हैं ना आप बी साइड पे हैं, आप कहाँ हैं? इन द मिडल। तो न्यूट्रल gender कहते हैं ऐसे वर्ड्स, ऐसी नाउन्स जो क्या मेल भी नहीं होती, फीमेल भी नहीं होती और ना ही वो कॉमन जेंडर्स होती हैं, तो वो क्या होंगे? जी, वो होंगे न्यूट्रल जेंडर्स, यानी कि ट्री मतलब दरख्त। ठीक है, अब आप कहेंगे कि मेल ट्री है या फीमेल ट्री है? नहीं, ट्री तो ट्री होता है। हाँ जी, बुक किताब, क्या आप किताब के बारे में कह सकते हैं कि ये मेल बुक है, ये फीमेल बुक है, इस बुक का नाम है सना या इस बुक का नाम है अली? नो, बुक्स तो बुक्स होती हैं। तो बच्चों चार बातें आज हमने इस पार्ट में सीखी। हमने देखा फेमिनिन gender क्या है, वेरी गुड। मैस्कुलिन gender क्या है, शाबाश। कॉमन gender कौन सा होता है, एग्जैक्टली। और न्यूट्रल gender कौन सा है, ये वाला पार्ट, वेरी गुड। हमने आज ये चार बातें तो बिल्कुल सीख ली। अब हम क्या करने वाले हैं, इससे रिलेटेड मजीद एग्जांपल्स देखेंगे। ओके, अब एक तो बात हमें पता चल गई कि बच्चों इन सारे वर्ड्स को क्या क्या कहते हैं, लेकिन क्या आप ये बता सकते हो कि ये जो वर्ड्स हैं कहाँ लिखे हुए होंगे, हमें कैसे पता चलेगा? हमने तो सिर्फ टू टू एग्जांपल्स देखी हैं। अब मैं आपको क्या सिखाने लगी हूँ, आपकी बुक पे लिखा है there are three different ways of forming feminine nouns. अब फेमिनिन noun की आज हमने बात करनी है कि जब हम फेमिनिन noun बनाते हैं तो उसको बनाने के लिए कितने तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं। ठीक है, तीन तरीके हैं, तीनों मैंने आप बोर्ड पे लिख दी हैं, बारी बारी मैं आपको उनके बारे में बताती हूँ। सबसे पहले by using an entirely different word, यानी कि बिल्कुल डिफरेंट वर्ड एक यूज कर दो। जैसा कि अगर मैं कहूँ फेमिनिन वर्ड जो है वो है गर्ल, और मैस्कुलिन वर्ड क्या है? मेल। तो मेल और फीमेल डिफरेंट वर्ड्स है ना, तो हमें नहीं पता सेम वर्ड्स तो नहीं है या उनके आगे हमने कोई सफिक्स नहीं लगाई या प्रीफिक्स नहीं लगाई। तो हमें ये पता चल गया कि इस तरह भी हम फेमिनिन बना सकते हैं। कैसे फेमिनिन मिलेंगी? ऐसे फेमिनिन वर्ड्स मिलेंगे जो क्या होंगे? बिल्कुल डिफरेंट वर्ड्स। जैसा कि एग्जाम्पल देखो, हमने यहाँ लिखा है मैस्कुलिन एंड फेमिनिन। अच्छा, बैचलर, स्पिंस्टर, ठीक है, बैचलर मैस्कुलिन है, मेल, ऐसा शख्स जिसकी अभी शादी नहीं हुई, स्पिंस्टर ऐसी लड़की जिसकी अभी शादी नहीं हुई, ठीक है। बॉय यानी कि गर्ल, तो गर्ल भी क्या है? फेमिनिन वर्ड है जो एक लड़की है, बॉय मतलब एक लड़का। समझ आ गई? अच्छा, लास्ट वन किंग। हाँ जी, सबको पता है कि किंग मेल होता है और क्वीन क्या होती है? फीमेल। शाबाश। तो हमें पता चल गया किंग का फेमिनिन क्या है? क्वीन। तीनों वर्ड्स यहाँ पे देखो चेंज है ना, तीनों हमारे पास मैस्कुलिन वर्ड्स क्या है वो भी चेंज है। तो हमें पता चल गया कि एक तरीका तो ये होगा कि मैस्कुलिन फेमिनिन दोनों क्या होंगे? बिल्कुल डिफरेंट। ओके, एक और तरीका क्या है? By adding E S etcetera, यानी क्या लगा देंगे? कोई सफिक्स लगा देंगे। कौन सी सफिक्स लगाएंगे? हम लगाएंगे ई एक्स सफिक्स। ठीक हो गया। कैसे? लॉइन, लॉयनेस, लॉइन मतलब जी शेर, और लॉयनेस मींस शेरनी। तो हमें ये बातें समझ में आ गई, ये हमने लगा दी सफिक्स, बन गया हमारे पास मैस्कुलिन वर्ड। ऑथर, ऐसा शख्स जो एक किताब या कोई राइटिंग या कोई टेक्स्ट लिखे, ठीक है, मेल उसको कहते हैं ऑथर। अगर ऑथरेस मतलब कौन सी ऐसी ऐसी फीमेल जो क्या लिख रही है? किताब लिख रही है, ठीक है। पोएट मेल, और उसके लिए फीमेल noun क्या यूज होगी? पोइटेस, ऐसी शायरा जो क्या लिख रही है? पोइट्री लिख रही है। ठीक हो गया। यहां तक हमारी बात, दो बातें समझ में आ गई, सफिक्स भी लग सकती हैं और वर्ड्स भी चेंज हो सकते हैं। तीसरा idea, by putting a word before और आफ्टर। एक तो हमने सफिक्स लगा दी, एक क्या करना है? कोई एक नया वर्ड ही ऐड कर देना है। कैसे? देखो, ग्रैंड फादर, ग्रैंड मदर, हाँ जी, तो जो ये वाला वर्ड है मदर और फादर वाला, ये वर्ड हमने क्या कर दिया है? ये हमें बता रहा है कि ये इसका gender क्या है, ये बता रहा है कि ये है मैस्कुलिन और ये हमें बता रहा है कि ये है फेमिनिन। ठीक है, पता चल गया। अच्छा, नेक्स्ट, पी कॉक, पी हेन। तो हमें पता है पी कॉक का मतलब है मुर्गा और पी हेन का मतलब है मुर्गी। ठीक है, तो हम यहाँ पर इसको लिख देते हैं Peacock, peahen. Man servant, women servant. पता चल गया, दोनों नौकर हैं। मैन सर्वेंट मीन्स हाँ जी, एक आदमी जो कि क्या है, नौकर, और विमेन सर्वेंट का मतलब है एक ऐसी औरत जो क्या है, नौकर। तो हमने क्या कर दिया, या तो आगे वर्ड लगा दिया या पहले वर्ड लगा दिया। अच्छा, last one, milk man, milk women. हाँ जी, आपके घर में दूध देने के लिए अंकल आते हैं ना बाइक पे, हाँ जी, वो उनको क्या कहते हैं, milk man, because he is a man, वो आदमी है तो उनको कहेंगे मिल्क मैन यानी गवाला। ओके, मिल्क विमेन, ऐसी औरत, कुछ एरियाज में ऐसे हैं ये काम औरतें भी करती हैं, है ना। आप अगर किसी मिल्क शॉप पे जाएं तो वहां पर आपको नॉर्मली क्या होती है, फीमेल्स भी नजर आती हैं जो क्या होती हैं, आपको मिल्क पैकेट में डाल के दे देती हैं, या कुछ लोगों ने अपने घरों के बाहर या फार्म हाउस के बाहर भी छोटी सी एक शॉप बनाई होती है, फीमेल्स वहां पे भी काम कर रही होती हैं या घर पे भी आके देके जाती हैं, ठीक है, विलेजेस वगैरह में, तो वहां पर मिल्क वुमेन भी होती है। ठीक हो गया, तो हमें पता चल गया या तो हमने पहले वर्ड लगा दिया या बाद में वर्ड लगा दिया, तो ये भी हमारे पास क्या बन गए, जेंडर्स। ओके, अब हमने क्या करना है, इससे रिलेटेड एक छोटी सी एक्सरसाइज को सॉल्व करना है। I hope यहां तक की बात सबको समझ आ गई है। Okay, well done, let's move on. हाँ जी, अब काम आ गया है प्रैक्टिस का। सब बच्चे अपनी बुक्स के ऊपर इस प्रैक्टिस एक्सरसाइज को सॉल्व करना शुरू कर दें मेरे साथ, ठीक है। अच्छा, अंडरलाइन the noun. सबसे पहला काम noun को क्या करना है, अंडरलाइन इन सब सेंटेंसेस में से, एंड राइट एम, एफ, सी और एन। फॉर किन वर्ड्स के लिए ये अल्फाबेट्स लिखने हैं? M for masculine, F for feminine, C for common gender, N for neutral gender. Very good. अच्छा, इन सारे सेंटेंसेस में वन टू थ्री फोर फाइव, पांच सेंटेंसेस हैं, सब में एक से ज्यादा भी noun है, ठीक है। कैसे पता चलेगा? आप देखेंगे जितनी भी नाउन्स एक सेंटेंस में आनी है सबको अंडरलाइन करो। मेरे साथ इस काम को देखो। सैली वाज एक्साइटेड, सैली कौन है? noun, अंडरलाइन कर देते हैं। वाज हेल्पिंग वर्ब, एक्साइटेड, हाँ जी ये है प्रोवर्ब। अच्छा, अब हम क्या करेंगे, सैली क्या है? फीमेल है, फेमिनिन है, तो इसके ऊपर लिख देते हैं हम एफ। ये वाला काम हो गया और ये वाला काम भी हो गया। Okay, next, I live with my aunt in London. ठीक है, आई पता चल रहा है आपको आई किसके लिए यूज हो रहा है, मेल है कि फीमेल है? तो जब मेल फीमेल दोनों के लिए यूज होता है वो क्या होता है? एग्जैक्टली, यहां पर हम लिख देंगे एन, न्यूट्रल gender. अच्छा, विद my aunt, aunt भी तो हमारे पास क्या है? एग्जैक्टली, ये भी हमारे पास noun है, तो हम क्या लिख देंगे? आंट क्या है? ये है फेमिनिन। आंट तो आंटी होती है, फीमेल होती है। अच्छा, next number three, the coach asked all the students To reach the stadium by five o'clock. दो हमारे पास noun है, पहली noun the coach. Coach के बारे में लिखा हुआ है the female coach और the male coach. तो कोच का वर्ड यूज किया है, तो हमने कहा था ऐसा वर्ड जो दोनों के लिए यूज हो उसको क्या कहते हैं? हाँ जी, उसको कहते हैं कॉमन gender. सो सी लिख दिया। आस्क ऑल the students, ये भी वही बात, स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया था ना, मेल स्टूडेंट्स भी हैं फीमेल स्टूडेंट्स भी हैं, तो हम यहाँ क्या लिख देंगे, एक और सी लगा देंगे, common gender. Number four, many passengers were injured when the bus overturned. बहुत सारे जो मुसाफिर थे वो क्या थे, जख्मी हो गए थे जब वो उस बस क्या कर गई थी, जब वो बस क्या कर गई थी, ओवरटर्न कर गई थी, यानी उल्ट गई थी। अच्छा, पैसेंजर्स, आपको यहाँ कहीं पे लिखा हुआ दिखाई दे रहा है कि वो मेल पैसेंजर्स थे कि फीमेल थे? नहीं पता, तो हम क्या लिखेंगे? हाँ जी, कॉमन gender. अच्छा, number five, there were two stewards and four air hostess on our flight. सबसे पहले तो देखें टू स्टीवर्ड्स, ये तो हमें पता चल गया कि ये noun है, एंड फोर एयर होस्टेस, कैसे पता चला कि ई डबल एस लगा है, तो ये भी क्या है, हमारी फेमिनिन gender. तो एयर होस्टेस के ऊपर तो एफ लगा दिया। अब हमें ये तो पता चल रहा है अगर ये एयर होस्टेस जो है ये फीमेल है तो ये क्या होगी, हाँ जी, ये हो गए मैस्कुलिन, यानी स्टीवर्ड कहते हैं वो मेल फ्लाइट अटेंडेंट्स जो क्या करते हैं एयरप्लेन के अंदर रोम अराउंड कर रहे होते हैं, राउंड लगा रहे होते हैं, टी सर्व करते हैं, पैसेंजर्स की हेल्प करते हैं सामान रखने में और हर चीज में, तो उसको कहते हैं स्टीवर्ड। ओके, अच्छा जी, तो हमें पता चल गया स्टीवर्ड मैस्कुलिन्स थे और एयर होस्टेस क्या थी, फेमिनिन थे। तो बच्चों यहाँ तक हमने सीख लिया कि जेंडर्स के अंदर हमने नाउन्स के अंदर जेंडर्स कैसे देखने हैं, ठीक है। चार जेंडर्स हमने देखे, masculine, feminine, common and neutral genders. तो यानी आज हमने इन चारों जेंडर्स के बारे में सीख लिया। बच्चों I hope इस बुक पे दी गई इस एक्सरसाइज को आपने मेरे साथ सॉल्व किया होगा और जो एक्सटेंडेड एक्सरसाइज है उसको भी अपने पास आप घर पे सॉल्व कर लेंगे। Thank you so much for watching today's lesson. बच्चों हम अगले लेसन में मिलेंगे एक और एक्साइटिंग grammar के लेसन के साथ। चलें जी, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, काम करते रहिए, खुश रहिए। अल्लाह हाफिज।